वेलकम तू रेखा क्रियेशन तो आज का हमारे वीडियो है पीको मसीन हमारा जाम चल रहा है तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारी चैनल में फर्स्ट टाम विजिट करते हैं तो हमें सब्सक्राइब कीजिए वीडियो के लिए चेक नॉटिफिकेशन बहले है उ देखें इस तरह से आप देख रहे हैं तो यह जाम क्यों होती है पीको मसीन या कोई भी मसीन जाम क्यों होती है तो आज का हमारा यही टापिक है सुरू से लाश्ट तक बने रहीएगा तो वीडियो आपको पुरा अच्छे से समझ में आईगी अगर हमारी वील इस तरह से जाम है ठीक है तो हमें क्या करना है हमें जादा जोर लगा के विल को इस तरह से पुस नहीं करना है अगर पुस करेंगे तो क्या हो का मसीन की हमारी कोई भी पार्ट जो ठीक है वो खराब ना हो जाए ठीक है इसलिए इसे जादा जोर नहीं लगाएंगे सबसे पहले हमें क्या करेंगे कि हम जो रबड है या बेल्ट है हमारी मसीन में तो वैसे मैंने मोटर लगा के रखा है तो हम मोटर के बेल्ट को निकाल लेंगे कोई भी मसीन हो आपकी कोई भी मसीन हो अगर इस तरह से jam है तो जैसे मैं बता रही हूँ आप ठीक उसी तरह से करना ठीक है पहले आप कोसिस कर ले नहीं ठीक होगी तो mecanic के पास हमें जाना ही है last option हमारा यही बसता है वीडियो देखकर अगर आपकी problem नहीं solve हो रही है तो last option आपका क्या है mechanic के पास जाना आप मुझे comment box में comment भी करके मुझे पूछ सकते हैं अपनी problem को मैं कोसिस ये करती हूँ कि मैं आपकी सारी problem को solve कर पाओ जादा से जादा मेरा यही कोसिस रहता है तो सबसे पहले मैं रबट को निकाल लेती हूँ और हमने रबट को बाहर निकाल लिया है अब हम क्या करें मसीन को उपर ले लेंगे उपर लेने के बाद हमें क्या करना है वो हम आपको दिखाएंगे सबसे पहले हमें बॉबिल केस को बाहर लेना है इसे मने बाहर ले लिया है मैं आपको नजदिक से दिखाती हूँ कि किस तरह की problem हमारी मसीन में हो सकती है अगर धागा अपने लगाया है तो धागा को भी आप उपर की और खीच लो अब हम विल को घुमाएंगे इस तरह से धीरे धीरे विल को हम घुमाएंगे देखो विल अभी भी हमारा टाइट है तो क्या problem हो सकती है हम देखेंगे कि हमारी मसीन में जो सटल है इस जगा धागा तो नहीं फसा है मैं आपको दिखाना चाहूंगी देखें ये धागा फसी है आप देख रहे होंगे मैं आपको जुम करके दिखाती हूँ देखें इस जगा हमारा धागा फसा हुआ है देखें आप देख रहे हैं भागा मार फसा हुआ है तो इस जगा को बाहर निकाल लेंगे विलकों हलका हलका गुमाएंगे और उसकी और जैसे कि आप देख रहे हैं देखें थ्रेड हमारा बाहर आचुका है जब तक यह धागा फसा था तब तक हमारा सटल मूब अच्छे से नहीं कर रहा था अब देखें यह असानी से मूब कर रहा है क्यूंकि मैं विलकों गुमा रही हूं तो इसातल हमारा मूब कर रहा हैं हमने कुछ नहीं किया है हमने सिर्भ सटल से धागा को निकाला है तो हमारी मसीन फ्री हो चुकी है मैं आपको set करके और machine को घुमा के दिखाती हूँ तो मैं आपको will घुमा के दिखाती हूँ देखे एकदम ये free हो चुकी है आप देख रहे हैं तो friend मैं उमीद करेंगी कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो पसंद आई है तो जरुतमन को जरूर सेयर कीजिएगा और हाँ हमारे वीडियो को like, subscribe, share करना ना भूलिएगा अगर first time visit करते हैं तो हम मिलते हैं मसीन की एक नई problem के साथ तब तक के लिए बाबाई, take care